Audio Jungle.
अब देखो sound कितने टाइप के हो सकते हैं, टाइप of sound. अब देखते हैं हम लोग टाइप of sound, sound कितने टाइप के हो सकते हैं। देखो कुछ sound तो ऐसे होते हैं जो आप लोग को बहुत अच्छे लगते हैं सुनने में, और कुछ sound ऐसे होते हैं जो इरिटेटिंग होते हैं, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग आप समझ सकते हो टू टाइप के sound होते हैं, एक होता है pleasent sound, एक होता है अनप्लेजेंट sound. हाँ, वही है जो आप लोग को जो सुनने में अच्छा लगता है ना, उसे हम pleasent sound कहते हैं। लाइक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट, जितने भी म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट से निकले हुए sound होते हैं वो कैसे होते हैं, थोड़े अच्छे होते हैं, प्लेजेंट होते हैं, हम लोग सुनते रहते हैं आराम से। लेकिन जो अनप्लेजेंट sound होते हैं वो जैसे कि आप लोग, अ, ट्रेन ट्रैक के पास सुनते हो या फिर कोई हॉर्न बज जाता है उससे सुनते हो, तो ये क्या होते हैं, अनप्लेजेंट होते हैं, हम लोग को अच्छे नहीं लगते हैं सुनने में। तो इस तरह के sound को हम लोग कहते हैं अनप्लेजेंट sound या फिर नॉइज sound भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये टू टाइप के sound होते हैं। अब म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट से निकले हुए sound कैसे होते हैं ये हम लोग को जानना है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं जानना है, लेकिन बस ये जानना है कि ये क्यों प्रोड्यूस होते हैं, कैसे वाइब्रेशन से प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो कई टाइप के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स बनते हैं, जैसे कि कुछ होते हैं wind instruments होते हैं, कुछ स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, कुछ परकशन इंस्ट्रूमेंट होते हैं और कुछ reed instruments होते हैं। लाइक आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट वाइब्रेशन इनमें सब में प्रोड्यूस होता है डिफरेंट डिफरेंट वे से, इसीलिए इसके sound डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, ठीक है। अब ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये हम लोग एक एक करके देखते हैं। अब जो wind instruments है, विंड जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि हवा गई अंदर और उसने कुछ वाइब्रेशन क्रिएट किया जिसकी वजह से sound प्रोड्यूस हुआ। जैसे आप लोग बांसुरी बजाते हो या फिर कोई शहनाई बजाते हुए देखे होगे तो उसके अंदर यहाँ से जब भी आप लोग ऐसे फूंक मारते हो, यहाँ से आप लोग एयर देते हो तो वो एयर अंदर जाती है और अंदर जाने के बाद वो यहीं पर एक बड़े से होलो कॉलम के अंदर इधर उधर मूव करती है और आसपास के सराउंडिंग एयर को डिस्टर्ब करती है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन क्रिएट होता है और क्या होता है, और क्या होता है, wind instruments का आवाज़ निकलता है, यानी sound प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब देखो इससे डिफरेंट टाइप का sound प्रोड्यूस होगा, इससे डिफरेंट टाइप का sound प्रोड्यूस होगा। क्यों? क्योंकि इसका शेप अलग है, इसका जो हॉलो कॉलम है वो डिफरेंट है। जो sound इसके अंदर जब भी आप हवा पास करोगे तो वो यहाँ से होते हुए जाएगी, फिर इधर से होके बाहर निकलेगी। लेकिन इसकी जो sound होगी, आप एयर यहाँ से पास करोगे तो ये सीधे निकलेगी, लेकिन हाँ बीच बीच में जो होल्स हैं इसकी वजह से वाइब्रेशन डिफेक्ट होगा, इसकी वजह से इनके डिफरेंट डिफरेंट sound हमको सुनाई देते हैं। हम लोग को ध्यान क्या रखना है, wind instruments से कैसे sound प्रोड्यूस होता है, तो एयर वाइब्रेशन के थ्रू sound प्रोड्यूस होता है, किसमें, हॉलो कॉलम में। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट। स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है, ठीक, देखो जब भी लोहे की तार ले लो या फिर कोई भी आप मेटलिक वायर ले लो, उसको आप जैसे ही ऐसे करके, जैसे हमने ये पेन है, ठीक है, ये जो पेन है हमने इसको हमने यहाँ से ऐसे करके स्ट्रिंग किया तो यहाँ से भी कोई ना कोई sound निकलेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पे आप देखो जैसे इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं इनमें भी इस तरह से यहाँ यहाँ वायर लगे होते हैं। इनको स्ट्रिंग करने से और एक साइड से प्रेस करने पे एक sound प्रोड्यूस होता है। तो इस तरह के इंस्ट्रूमेंट कैसे sound प्रोड्यूस करते हैं? इस इन स्ट्रिंग के थ्रू, स्ट्रिंग के थ्रू, ठीक है। वायर को आप स्ट्रिंग करते हो, प्लग करते हो, उसके बाद ही कोई sound प्रोड्यूस होता है, ठीक है। जैसे कि सितार है, गिटार है, पियानो है, तो इस तरह के इंस्ट्रूमेंट को हम स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट कहते हैं, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है। देखो यहाँ पर सितार, गिटार आपके सारे कुछ लगे हुए हैं। नेक्स्ट है परकशन इंस्ट्रूमेंट। तो परकशन इंस्ट्रूमेंट क्या होता है? जब आप लोग तबला बजाते हो, ड्रम बजाते हो, है ना, तो ड्रम में क्या है, एक तरह का स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन होता है। यहाँ पे आप लोग जब देखो, ध्यान से देखो, सॉरी, इस मेम्ब्रेन को जब आप लोग ध्यान से देखोगे तो इसके ऊपर एक मेम्ब्रेन टाइप की होती है जो स्टिच बहुत अच्छे से टाइटली लग इसको कवर करती हुई है, ठीक है, और अंदर होलो होता है पूरा। अब इसको आप जैसे स्ट्राइक करोगे, हैंड से स्ट्राइक करो या किसी स्टिक से स्ट्राइक करो, तो इसमें एक तरह का sound प्रोड्यूस होता है। वो क्यों प्रोड्यूस होता है? क्योंकि ये जो वाइब, ये जो बॉडी है, मीन्स स्टिच मेम्ब्रेन है, ये एक तरह का वाइब्रेशन करने लगती है, जिसकी वजह से sound प्रोड्यूस होता है। इस तरह के इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं परकशन इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। हमें ये ध्यान रखना है sound कैसे किस चीज़ में प्रोड्यूस हो रहा है। इंपॉर्टेंट है, तबला है, ड्रम है, ढोलक है, ये सब क्या है, स्टिच मेम्ब्रेन से बनी होती है, जिसकी वजह से sound प्रोड्यूस्ड होता है। नेक्स्ट बात करते हैं मेटल reed instrument. अब मेटल reed instruments क्या है, sound कैसे प्रोड्यूस करता है? तो sound produce when air blow through thin strip of metal then vibration, ठीक है। इनमें पतली पतली से यहाँ पर थिन स्ट्रिप्स लगी होती हैं, जिसकी वजह से हम लोग एक वे में sound को प्रोड्यूस करते हैं। मतलब कभी इसको प्रेस करते हैं, कभी इसको प्रेस करते हैं, कभी इसको प्रेस करते हैं, तो इस तरह से आपका वो, अ, जो sound है वो रीड होके ही बाहर निकलता है, ठीक है। तो इस तरह के sound प्रोड्यूस होते हैं जिसमें मेटल reed instruments कहते हैं उसे, जैसे कि हारमोनियम है और आपका माउथ ऑर्गन, यहाँ पर एयर भी काम कर रही है और स्ट्रिंग मेटलिक वायर भी काम कर रही है, ओके। तो ये थे कुछ इंस्ट्रूमेंट जो sound प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर पे हम लोग देखेंगे ह्यूमन वॉइस कैसे निकलती है, ह्यूमन से जो sound प्रोड्यूस होता है, यानी मैं बोल रही हूँ तो उससे जो sound प्रोड्यूस हो रहा है वो क्यों, कैसे हो रहा है, ओके। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।